Hello everyone, welcome to TheGeoecologist GS। मैं हूं डॉक्टर कृष्णानंद और आप जानते हैं कि हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं क्लास 11th का NCERT सीरीज, जिसमें Indiaphysicalenvironment का चैप्टर नंबर 3 इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है drainage systems of India. तो drainage system of India को डिटेल्स में हम समझेंगे इसमें, तो ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है और अगर आपको इसकी डिटेल्स में जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को कृपया अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि हम बहुत सारी बातें बिटवीन द लाइंस भी करते हैं। और अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी तो हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में आप चले जाइए, वहां आपको सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, चैनल को लाइक भी करिए अगर वीडियोस आपको पसंद आ रही हो। और अगर आपने अभी तक इसको शेयर नहीं किया तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में प्लीज़ शेयर ज़रूर करिए, हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना। तो आइए सीखते हैं details of India's drainage system. तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा chapter number 3 Indiaphysicalenvironment book का, और इसमें drainage system है हमारा टाइटल। अब drainage system जब बात करेंगे तो कुछ शब्द को पहले आपको सीखना पड़ेगा कि ये drainage होता क्या है, drainage system किसको कहते हैं और उससे रिलेटेड कुछ और टर्मिनोलॉजीज। तो आप देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले बॉक्स में दे दिया गया है flow of water through well defined channels is known as drainage. मतलब चैनल्स प्रॉपर डिफाइंड होने चाहिए तब उसको drainage बोलेंगे। सिंपली किसी भी फ्लो ऑफ वाटर को drainage नहीं बोलेंगे, राइट। और अगर इसका पूरा एक नेटवर्क बन जाए, यानी बहुत सारे ऐसे फ्लो ऑफ वाटर आपस में कहीं पे मिले और जुड़ जाएं, तो इसको हम एक drainage system बोलेंगे, राइट। तो ये सिस्टम जो है वो एक नेटवर्क ऑफ drainage है। तो drainage पैटर्न क्या होता है? तो किसी गिवन एरिया में drainage कैसा दिखता है मैप के ऊपर, यानी किस तरह का पैटर्न बनाता है स्पेस में, इसको हम लोग बोलते हैं drainage पैटर्न्स। तो ये सब कौन-कौन से फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है? तो देखिए यहाँ दिया गया है कि जियोलॉजिकल टाइम पीरियड, यानी टाइम बहुत लंबा लगता है इनको पैटर्न्स क्रिएट करने में। फिर nature and structure of rocks, तो ये जियोमॉर्फोलॉजी, फिजियोग्राफी हम पिछले चैप्टर में जो हमने पढ़ा था वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर है टोपोग्राफी, यानी टोपोग्राफी जब भी हम बोलते हैं तो इसमें स्लोप की बात आती है, हाइट की बात आती है, जिसको आप ऑल्टीट्यूड कहते हैं, एलिवेशन कहते हैं। और देखेंगे आप अमाउंट ऑफ वाटर फ्लोइंग, यानी कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर फ्लो कर रहा है और कितने पेस पे फॉलो कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पीरियोडिसिटी जो है ये भी बहुत जरूरी है कि कितने टाइम पे वाटर फ्लो कर रहा है, पूरे साल कर रहा है या अगर किसी खास सीजन में कर रहा है। तो ये सारी बातों को लेके आप देखेंगे कि किसी जगह का drainage system बनता है। अब बात करते हैं इसमें कुछ शब्द जैसे एफीमेरल यूज किया गया है। एफीमेरल स्ट्रीम होती है वो स्ट्रीम जो सिर्फ रेनी सीजन में जिसमें पानी आता है, बाकी सीजन में ड्राई होता है। तो इसको सिंपल वे में समझ सकते हैं। अब सवाल दिया गया है जिसका आंसर आपको ढूंढने के लिए कहा गया है कि why do rivers originating from Himalaya in northern India and Western Ghat in southern India flow towards east.
अब इसका जवाब के लिए आपको पिछला चैप्टर याद रखना चाहिए, क्योंकि वेस्टर्न घाट का जो हाइट है वो ईस्टर्न घाट से थोड़ा ज्यादा है, टिल्ट है, तो पेनिनसुलर टिल्ट की वजह से सारी नदियाँ जो है आप देखेंगे उनका डायरेक्शन जो है वो ईस्टवर्ड है। कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो कौन से वो भी देखेंगे। अब इसमें बात करते हैं इंपॉर्टेंट drainage पैटर्न्स की। तो इंपॉर्टेंट drainage पैटर्न नाम दिया गया है यहाँ पे, आप देखिए डेंड्रिटिक। अब अगर आपने न्यूरॉन का स्ट्रक्चर पढ़ा होगा तो वो कुछ ऐसा ट्री लाइक स्ट्रक्चर होता है, एक से ब्रांचेस निकले होते हैं, इसको डेंड्राइट कहते हैं, डेंड्रॉन्स एंड डेंड्राइट का स्ट्रक्चर। इसी स्ट्रक्चर को अगर हम रिवर को देखें कि एक मेन स्ट्रीम है जिसमें बहुत सारे ट्रिब्यूटरी उसके ज्वाइन कर रहे हैं, तो इस तरह के स्ट्रक्चर को हम डेंड्रिटिक पैटर्न कहते हैं। आपको नॉर्दर्न इंडिया में जो प्लेन्स में रिवर उतर रही है हिमालय से, उनमें यह पैटर्न बहुत कॉमनली देखने को मिलता है। फिर आता है दूसरा रेडियल पैटर्न। अब तो नाम में ही रेडियस है, यानी ये सर्कुलर होगा कहीं ना कहीं, और इसमें इंपॉर्टेंट है कि सेंटर से बाहर की ओर drainage फ्लो कर रहा है। ऐसा आपको कहाँ देखने को मिलता है इंडिया में? तो आप देखेंगे अमरकंटक रेंज जो है वहाँ से चारों तरफ आप देखेंगे drainage बाहर की ओर निकल रहा है, राइट। तो ये रेडियल पैटर्न है, ये ध्यान रहे। और इसके अलावा एक और पैटर्न दिया गया है, ट्रेलिस कहते हैं इसको। ट्रेलिस का मतलब ये है कि जो ट्रिब्यूटरी है वो मेन स्ट्रीम को ऑलमोस्ट 90 डिग्री पे ज्वाइन कर रही हो। अगर ऐसा सिस्टम हो तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? ट्रेलिस पैटर्न, राइट। तो ट्रेलिस पैटर्न आपको कहाँ देखने को मिलेगा? ऐसे एरिया में जहाँ पे फॉल्टेड स्ट्रक्चर्स है, फॉल्ट लाइंस है, नदियाँ जो है वो फॉल्ट लाइंस को फॉलो कर रही हैं, स्ट्रेट चैनल ज्यादा है, राइट, मियांडरिंग चैनल नहीं है, ज्यादा इधर उधर नहीं कर रही नदी, स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर रही है। ऐसे एरियाज में आपको ये ट्रेलिस पैटर्न देखने को मिलता है। इंडिया में आपको पेनिनसुलर रीजन में मिलेगा। और कुछ सेंट्रीपीटल एंड सेंट्रीफ्यूगल drainage भी कहते हैं। जैसे सेंट्रीपीटल का मतलब होता है टुवर्ड्स द सेंटर और सेंट्रीफ्यूगल का मतलब होता है अवे फ्रॉम द सेंटर। तो अगर आप देखेंगे रेडियल पैटर्न जो है वो कुछ सेंट्रीफ्यूगल जैसा है, उसमें एक सेंट्रल पॉइंट है, हाइट जिसकी ज्यादा है वहाँ से नदियाँ बाहर निकल रही हैं। लेकिन कुछ drainage ऐसे भी हैं हमारे पास जहाँ पे नदियाँ जो है वो एक लेक में जाके मिल जा रही हैं। आपको ये हिमालयन रीजन में जैसे पेंगोंग लेक है और भी लेक्स हैं, वहाँ आपको ये सेंट्रीपीटल drainage देखने को मिलता है। तो ये बातें सिर्फ एक पैराग्राफ में कह दिया गया है, लेकिन इसमें बहुत सारी चीजें और पढ़ने को है। अब बात करते हैं कुछ और वर्ड्स का, जैसे एक वर्ड है कैचमेंट एरिया। तो कैचमेंट एरिया बहुत कॉमनली यूज होता है। क्या है ये? मतलब अगर एक नदी जो है उसका सारा पानी एक पर्टिकुलर माउथ पे कॉन्सेंट्रेट हो रहा है तो ये पूरा एरिया होगा कैचमेंट एरिया उसका। तो river drains the water collected from specific area. तो ये जो एरिया है इसका, this is called catchment area. इस पूरे एरिया में अगर आप कंस्ट्रक्शन करेंगे तो बाढ़ के टाइम पे प्रॉब्लम होती है। आप देखेंगे, सुनेंगे, न्यूज में आता है कैचमेंट एरिया में आपने बना दिया घर तो आपका घर टूट गया, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए drainage बेसिन, यानी बेस है ये। बेसिन अगर आप देखेंगे तो एक सिंक की तरह है। आपके घर में वॉशरूम में सिंक होता है, राइट, जहाँ से आप पानी गिराते हैं तो ये सब एक जगह पे इकट्ठा होके और फिर ड्रेन पाइप से निकल जाता है। This is something like a basin structure. तो इसमें सारे ट्रिब्यूटरीज उसके नेटवर्क साथ में मिलके अगर आप एक जगह से पानी फाइनली निकल रहा है, ऐसा अगर बेसिन एरिया है उसको drainage बेसिन कहते हैं। अब इंडिया का मैप आप देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग drainage डिवाइड और drainage बेसिन आपको दिखेगा। तो सबसे पहले ये लाइन को अगर आप फॉलो करेंगे तो ये एक डिवाइड लाइन है, इसको वाटर डिवाइड कहते हैं। इसके इधर और इसके इधर दोनों तरफ आप देखेंगे फ्लो डिफरेंट है। अरावली रीजन का जो आपका ये एरिया है ये ऑलमोस्ट एक डिमार्केटिंग लाइन बन जाता है। तो अरावली के इधर जो है वो drainage system सारा बे ऑफ बंगाल की तरफ जाना है। तो इसमें आप देखेंगे इंडस रिवर जो है और उसका ट्रिब्यूटरी जो कि हिमालयन रीजन से ओरिजिनेट होती है वो सारी एक आपको इस पर्टिकुलर drainage बेसिन में मिलती है, यानी इंडस एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज। उसके बाद आप देखेंगे गंगा एंड इट्स ट्रिब्यूटरी, तो वो सारा का सारा आपको दिखेगा कि जितने भी इसके left bank right bank tributary है वो एक drainage बेसिन ये वाला क्रिएट होता है। और फिर ब्रह्मपुत्रा का अपना एक drainage बेसिन है जिसमें बहुत सारे लेफ्ट बैंक राइट बैंक से ट्रिब्यूटरीज जुड़ के ये क्रिएट होते हैं। तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि अगर हिमालय को मैं देखूँ तो one two three clear cut तीन drainage बेसिन दिख रहे हैं और इसमें drainage डिवाइड साफ दिख रहा है। फर्दर आप आइए तो ये देखिए ये एक ऐसा अंदर की तरफ जा रहा है लाइन और फिर ये बाहर आ रहा है वेस्टर्न घाट्स पर। इसमें दो नदियाँ हैं, नर्मदा और तापी, ये वेस्ट वार्ड फ्लो करती हैं, एक्सेप्शन है इंडिया में, राइट। ऐसे ही माही है, साबरमती है, ये भी यहाँ ज्वाइन करता है। तो ये हो गया एक तरफ का। फिर दूसरे तरफ देखिए महानदी चली, इधर आप देखिए पेनगंगा है, गोदावरी है, कृष्णा है, तुंगभद्रा है, राइट। ये सारे का सारा ईस्ट वार्ड है। इधर कावेरी है और उसके जो ट्रिब्यूटरीज हैं ये सारे आपका ईस्ट फ्लोइंग है। तो ये वाटर डिवाइड इंडिया का ध्यान रखिए और ये नदियों को भी ध्यान रखिए, इसके लेफ्ट बैंक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज का डिस्क्रिप्शन हम देखेंगे। फर्दर एक शब्द कॉमनली प्लानिंग के पर्पज से कोई प्रोग्राम अगर हमको रिवर के आधार पर करना हो तो यूज होता है अक्सर, कौन सा वर्ड है वो? वाटर शेड। अब वाटर शेड का मतलब, शेडिंग का मतलब सीधा होता है कहाँ पे आप पानी को गिरा रहे हैं लाके, राइट। शेडिंग ऑफ लीव्स जैसे पत्ते, तो पानी कहाँ फाइनली इकट्ठा हो रहा है चारों तरफ से। This is basically one watershed. अब वाटर शेड का स्केल होता है, स्केल क्यों कह रहा हूँ मैं कि गंगा का पूरा drainage बेसिन भी एक वाटर शेड हो सकता है या कोई एक छोटा सा रिवर भी एक उसका एक पार्ट भी वाटर शेड हो सकता है अपने आप में। तो इसके लिए आप देखेंगे कि स्मॉल रिव्यूलेट्स रिल्स भी है, वो भी वाटर शेड का पार्ट है, राइट। तो बेसिक आइडिया क्या है, ये स्केलिंग के ऊपर होती है। तो हम वाटर शेड जनरली बहुत स्मॉल लेवल पे लेते हैं ताकि हम उसको प्लानिंग यूनिट की तरह जब कोई प्रोग्राम इंप्लीमेंट करना हो तो इस्तेमाल कर पाए, राइट। तो ये चीज ध्यान रखिए। तो वाटर शेड का बेसिक डेफिनेशन क्या है कि सारा का सारा पानी किसी एक सोर्स पे इकट्ठा हो जहाँ पे ये वन वाटरशेड होता है, right. So catchment of large rivers are called river basins while those of small rivulets and rills are called watershed, right. तो watershed is small in area और बेसिन कवर जो होता है वो लार्ज इन एरिया, यही लिखा गया है NCERT में। अब बात करते हैं रिवर बेसिन्स और वाटरशेड का यूनिटी का, क्योंकि ये दोनों जो है वो स्केल से जुड़ा हुआ है, तो ये दोनों एक दूसरे का ही पार्ट है। अब देखेंगे आप कि ये अप्रोप्रिएट तरीका क्या है, माइक्रो, मेसो और मैक्रो प्लानिंग रीजन बनाने के लिए आपको वाटरशेड टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। अब आते हैं फर्दर, इसमें बहुत इंटरेस्टिंग क्लासिफिकेशंस दिया है इंडियन drainage system का। वो क्या है, तो on the basis of discharge of water.
तो देखिए ओरिएंटेशंस की तरफ अगर आप देखेंगे कि किधर पानी जा रहा है, तो अगर आप इंडिया का मैप को रफली ऐसे लें तो कुछ रिवर जो है वो ईस्ट फ्लोइंग है, कुछ रिवर वेस्ट फ्लोइंग है, तो सीधा हो गया Arabian Sea drainage system, Bay of Bengal drainage system, और आप सारे रिवर का एग्जाम्पल उसके अंदर डाल सकते हैं। तो आप देखेंगे सेपरेशन के हिसाब से अगर बात करें, right from Aravalli, Delhi ridge, Sahyadri वाला एरिया, वाटर डिवाइड जो आपने पीछे देखा मैप के ऊपर, 77% drainage जो है वो जा रहा है किस तरफ आप देखेंगे, गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, कृष्णा, ये सारा जो बे ऑफ बंगाल में लेके जा रहा है। और 23% पानी जो है वो अरेबियन सी में जा रहा है। कौन सी नदियां यहाँ पे है, तो नर्मदा, तापी, माही, पेरियार, ये सारा का सारा जो है वो लेके कहाँ जा रही है, अरेबियन सी में। तो ऑलमोस्ट 70-30 रेशियो कह लीजिए अगर रफली बोला जाए तो, लेकिन प्रिसाइजली इट्स लाइक 80-20 रेशियो, 77-23, ये ध्यान रखना है इसमें। अब आता है दूसरा क्लासिफिकेशन, वो है basis of size of watershed. यही बात अभी कर रहे थे। तो देखेंगे इसमें ना पहला कैटेगरी है major river basins with more than 20,000 square kilometre of catchment area. अब कितना बड़ा किसका कैचमेंट एरिया है, किसी का छोटा कैचमेंट एरिया है, तो आप देखेंगे जिसका ज्यादा बड़ा कैचमेंट एरिया तो इसमें 14 drainage बेसिन आता है, 14, ये ध्यान रहे, गंगा, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, तापी, नर्मदा, माही, पेन्नार, साबरमती, बराक, ये सब पहले वाले में आते हैं बड़े कैटेगरीज में। फिर आता है सेकंड मीडियम वाला, जिसमें 2000 टू 20,000 वाला कैटेगरी है, इसमें आता है आपका कालिंदी, पेरियार, मेघना रिवर। और तीसरा कैटेगरी है माइनर रिवर बेसिन, जो छोटे वाटरशेड्स हैं, इसमें 2000 स्क्वायर किलोमीटर तक मैक्सिमम आपका एरिया कवरेज होता है, जिसमें एफिमेरल स्ट्रीम्स होते हैं, लो रेनफॉल वाला एरिया, छोटे छोटे स्ट्रीम्स होती हैं जिसमें, तो वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे और कहा गया है क्या कि many rivers have their sources in Himalaya, और इनका जो पानी है वो दोनों तरफ जा रहा है, बे ऑफ बंगाल में और अरेबियन सी में जा रहा है। तो इसमें आप देखेंगे कई बार बेसिक डिफरेंस होता है कि कुछ पेरिनियल है और कुछ नॉन पेरिनियल है, जो ग्लेशियर से पिघल के आ रहा है और जो एफिमेरल स्ट्रीम्स हैं, वाटर जब बारिश होती है तब उसमें आता है। अब देखिए नर्मदा और तापी दो एक्सेप्शंस हैं इंडिया में, जिसका रिवर पानी जो है लेके कहाँ जा रहा है, अरेबियन सी साइड पे जा रहा है, वेस्टवर्ड जा रहा है, राइट। तो आप देखेंगे इसमें कोंकण और मालाबार कोस्ट जो है, राइट, इसके रिवर्स भी आपको देखने को मिलते हैं, कुछ रिवर है वहां पे छोटे-छोटे, जिसको आप डिटेल में अपने एटलस में देख सकते हैं। Further on the basis of तीसरा क्या है, मोड ऑफ ओरिजिन, कहाँ ओरिजिनेट हो रहा है। तो ऑब्वियसली हिमालय में जो ओरिजिनेट हो रहा है और पेनिनसुला में जो ओरिजिनेट हो रहा है, दो क्लियर कट डिवीजन है। लेकिन कुछ इसमें एक्सेप्शंस भी है, या कुछ एक क्लासिफिकेशन में थोड़ा इशू क्या है इसमें कि इसमें आप देखेंगे चंबल, बेतवा, सोन को भी क्या करते हैं हम, क्योंकि ये हिमालयन रिवर में मिल जाती है तो हम उसको उस कैटेगरी में डाल देते हैं, ऑल्दो ये ओरिजिन नहीं हो रहा है हिमालय से, राइट। इसके लिए ये सबसे ज्यादा एक्सेप्टेड क्लासिफिकेशन है कि Himalayan river system, peninsular river system, ये बेसिक क्लासिफिकेशन है। अब आइए ड्रेनेज सिस्टम्स ऑफ इंडिया में एक एक करके देखते हैं कि हिमालयन drainage कैसा है। तो हिमालयन drainage देखेंगे क्योंकि एलिवेशन से आता है, यानी हाइट से आता है। तो आप देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हिमालय का खुद का जियोलॉजिकल हिस्ट्री, उसी से जुड़ा है यहाँ की नदियों का हिस्ट्री, यानी इंडस, ब्रह्मपुत्रा, सतलज, जितने भी ये नदियां हैं गंगा के साथ साथ, ये सारे देखेंगे आप ना गॉर्ज से निकलती हैं, नैरो वैली से निकलती हैं, और जायंट गॉर्जेस बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ। उसके बाद वो वी शेप वैली बनाती हैं, रैपिड्स, वाटरफॉल्स बनाती हैं माउंटेन से जब निकलती है, तो ये बहुत कॉमन फीचर है उनमें। और जब वो प्लेन्स में आती हैं तो फ्लैट वैलीज होता है, ऑक्सबो लेक होता है, right, flood plain, braided channel, delta, ये सारे फीचर होते हैं। अब इन फीचर को हमने पिछले लेसन में भी डिस्कस किया था थोड़ा सा कि नदी जब ऐसे चलती है इसको मियांडर कहते हैं, जब वो अपना कोर्स छोड़ देती है तो एक ऐसा लेक क्रिएट होता है जिसको ऑक्सबो लेक कहते हैं, राइट। ऐसे ही ब्रेडेड चैनल है, यानी एक चैनल अगर मल्टीपल में टूट जाए तो मल्टीपल चैनल्स में टूटने के बाद उसको ब्रेडिंग कहते हैं, ब्रेडेड चैनल बनता है। और माउथ ऑफ द रिवर पे जब मटेरियल डिपॉजिट होता है तो उसको डेल्टा कहते हैं। ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जब प्लेन में रिवर होता है तो उसका मियांडरिंग टेंडेंसी बहुत बढ़ जाता है, राइट। तो ये जो मियांडरिंग टेंडेंसी है इसके लिए आप देखेंगे कुछ रिवर इंडिया में बहुत फेमस है, जैसे कोसी रिवर बिहार में, ये बहुत ज्यादा चैनल बदलता है। एक तो सॉफ्ट सॉइल है, उसके पास फ्लो ज्यादा है, मटेरियल बहुत है, हेडवर्ड इरोजन खूब सारा करता है, आगे काटते हुए चलता है, तो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करता है वो सॉफ्ट सॉइल रीजन में। सौरो ऑफ बिहार भी कहा जाता है इसको, इतनी ज्यादा बाढ़ आती है। तो कोसी जो है वो बहुत अमाउंट ऑफ सेडिमेंट्स लेके आता है, डिपॉजिट करता है। और देखेंगे जब इसका कोर्स आप कहीं ना कहीं ब्लॉक हो जाता है साउथवर्ड आने पे, तो ये अपना कोर्स चेंज करने लगता है। तो इसमें बहुत ज्यादा कोर्स में चेंज होता है, इसीलिए इसको सौरभ बिहार भी कहते हैं, अनप्रिडिक्टेबल रिवर माना जाता है, राइट। अब बातें हैं इवोल्यूशन ऑफ हिमालयन drainage. अब ये कैसे इवॉल्व हुआ, ये जो drainage में आप पढ़ते हैं इतनी सारी नदियां, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र और उसके इतने ट्रिब्यूटरीज, तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जियोलॉजिकल व्यू पॉइंट। क्या है ये व्यू पॉइंट? कहते हैं कि सबसे पहले एक माइटी रिवर था, शिवालिक रिवर, जिसको इंडो ब्रह्मा रिवर कहते हैं। अब ये इंडो ब्रह्मा रिवर उसी समय पे आया जिस समय पे हिमालयन फॉर्मेशन हो रहा था, राइट। सी ऑफ टेथिस का जो सेडिमेंट बेड था उसके ऊपर जो पहली नदी आई वो ये रिवर थी, और ये बहुत लंबी स्ट्रेच में नॉर्थ इंडिया में बह रही थी, right, Punjab and Sindh onwards to almost आप देखेंगे जो मायोसिन पीरियड है, राइट। अब ये मायोसिन क्या है, ओलिगोसिन क्या है, इसको जानने के लिए आपको जियोलॉजिकल टाइम स्केल जरूर देखना चाहिए। तो ये बेसिकली 5 to 24 million years ago, right. तो इतने साल पहले यहाँ पे ये नदी थी। अब इसका कैसे पता चलता है, तो जब आप शिवालिक रेंज में जाएंगे, तराई बेल्ट में जाएंगे, वहां जो डिपॉजिट्स हैं जिसमें आप देखते हैं द्वार्स और दून्स और दू-, दूराज कहते हैं, राइट, वो जो गोल गोल पत्थर आपको देखने को मिलते हैं वहां पे डिपॉजिट्स, वो इसीलिए मिलते हैं क्योंकि ये एलुवियल डिपॉजिट्स पहले रिवर बेड के हिस्सा थे। कौन से नदी, तो इंडो ब्रह्मा रिवर, राइट, या शिवालिक रिवर कह सकते हैं। इनका लेकुस्ट्रीन ओरिजिन बताया जाता है, यानी पहले यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े लेक्स हुआ करेंगे, राइट। तो ये चीजों को ध्यान में रखते हुए पढ़िए आप। और इसमें सबसे कॉमन पत्थर कौन से मिलते हैं, तो एक तो अलूवियल डिपॉजिट से सैंडस्टोन बनता है, और सिल्ट, क्ले और कॉन्ग्लोमरेट पत्थर, जिसमें बहुत सारे पत्थर एक साथ जुड़े होते हैं, आपको ऐसा देखने को मिलेगा। फर्दर आप देखिए कि इंडो ब्रह्मा रिवर में क्या होता है, तीन ब्रांचिंग होती है, एक इंडस सिस्टम क्रिएट होता है, एक गंगा सिस्टम क्रिएट होता है और एक ब्रह्मपुत्रा सिस्टम क्रिएट होता है। इसी इंडो ब्रह्मा का एक अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए जियोलॉजिस्ट ने इसको दिया है। तो आप मायोसीन से आगे आएंगे तो देखेंगे प्लिस्टोसीन आते आते हिमालय और ज्यादा राइज करने लगता है, अपहीवल होता है, और दिल्ली रिज जो आपका पोटवार प्लेटू है अपलिफ्टमेंट, इसकी वजह से क्या होता है, drainage डिवाइड क्रिएट होता है। यानी एक तरफ इंडस चली जाती है अपने ट्रिब्यूटरी के साथ, एक तरफ गंगा ब्रह्मपुत्रा का अलग ट्रेजेक्टरी हो जाता है। तो ये टाइम है प्लिस्टोसीन, लगभग लगभग आप देखेंगे कि टू लाख ईयर से लेके फर्दर प्रेजेंट ऑनवर्ड्स जब आते हैं तब, राइट। तो ये चीज है बहुत ध्यान से समझने वाला कि ये drainage डिवाइड जो है वो, क्योंकि ये हिमालय यंग सिस्टम है तो नए नए बने हैं, राइट। तो downward thrusting of Malda gap अगर आप देखेंगे, राजमहल हिल्स वाला, मेघालय प्लेटू वाला, वहां पे देखेंगे मिड प्लिस्टोसीन में तो गंगा और ब्रह्मपुत्रा का सिस्टम भी डाइवर्ट हो जाता है, राइट। तो ये सारे जियोलॉजिकल जो अंडरस्टैंडिंग है ये Geography वालों को थोड़ी टफ लगती है कई बार, लेकिन इसको अगर आप समझ लेंगे मैप के आधार पे कैसे क्या हुआ, तो बीच में डिवाइड कैसे क्रिएट हुआ, तो आपको आसान लगेगा। अब बात करते हैं हम रिवर सिस्टम्स की, जिसमें हिमालयन drainage में सबसे पहला है इंडस सिस्टम। तो सबसे पहला क्या फैक्ट्स देखिए क्या लिखा है। तो largest river basins of the world eleven lakh sixty five thousand square kilometre, right. तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। इंडिया में three two one two eight nine है, right, and total length two eight eight zero kilometres है, जिसमें से इंडिया में ग्यारह सौ चौदह किलोमीटर है, राइट। इसको सिंधु भी कहते हैं आज, जैसा आप जानते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन, राइट। अब इसका जो ओरिजिन है अगर आप देखिए तो इसका टिबेट, टिबेटन पठार जो प्लेटू है उसमें ओरिजिन है, राइट। बोखारचू करके जो प्लेस है वहां पे जो ग्लेशियर है वहां से ओरिजिन होता है forty one hundred sixty four metres above, जो कैलाश माउंटेन वाला रेंज है वहां से निकल के आता है ये, राइट। और तिब्बत में इसको बोलते हैं सिंगी कंबन, ये जो लोकल नेम है ये कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, या लायंस माउथ जहां से निकलता है, राइट। अब ये जाता कहां से है तो लद्दाख और जांस्कर रेंज के बीच में से जाता है। इसमें बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज जुड़ती हैं जो आप देखेंगे गिलगिट और बाल्टिस्तान रीजन में, राइट। और ये दर्दिस्तान रीजन है, कारगिल के पास ही है, दर्द कम्युनिटी कहते हैं, दार्दिक आर्यंस कहते हैं जो पुराने सेटलर्स हैं वहां के, राइट। तो ये कम्युनिटी जहां पे रहती है इसी को दर्दिस्तान रीजन कहते हैं, यहां से ये पाकिस्तान में एंटर हो जाती है। अब इसमें ट्रिब्यूटरी कौन सा है इंडस के, तो श्योक, गिलगिट, जांस्कर, हुंजा, नुब्रा, शिगार, गैस्टिंग एंड द्रास। ये जो नदियां हैं इसको आप थोड़ा गौर से देख लीजिए, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में फ्यूचर में करेंगे तो इसमें से कोई नदी एक बार क्वेश्चन में आ जाता है, और क्योंकि लद्दाख जो है इंडिया का बहुत स्ट्रेटेजिक एरिया है तो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, right. Right bank of Indus क्या है, तो खुर्रम, तोची, गोमल, विबोआ एंड सांगर, ये सारे के सारे राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। तो लेफ्ट बैंक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी मैप पे करने वाली चीज है, इसको जरूर आप पढ़िए देखिए, राइट। रिवर फ्लोज साउथवर्ड तो पंजनद, राइट। ये जो मिठानकोट है यहाँ पे आप देखेंगे आके इस पांच नदियां मिलती हैं तो पंचनद बन जाता है, सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम। और इन सब के बीच में जो ये जगह है इसको दोआब एरिया कहते हैं। ये बड़ा फर्टाइल लैंड होता है, दो नदियों के बीच में जो जगह होती है, राइट। तो ये जो चीजें हैं आप देख सकते हैं दोआब कैसे है, झेलम जो है वेरीनाग से आता है, आप देखेंगे स्प्रिंग है वहां पे, और पीर पंजाल रेंज के फुट में है, कश्मीर के थ्रू फ्लो करता है। और श्रीनगर में जो वुलर लेक है वो इसी का आप देखेंगे, इसके थ्रू पानी उसमें आता है। और चिनाब को ये ज्वाइन करता है झांग में, पाकिस्तान में, राइट। चिनाब जो है वो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है इंडस का, और चिनाब का दूसरा नाम है चंद्रभागा। चंद्रा और भागा दो नदियां हैं जो हिमालयन रीजन में लाहौल स्पीति नाम की जगह है, वहां पे हिमाचल में ओरिजिन होता है इनका, राइट। और ये 1180 किलोमीटर ट्रैवल करके पाकिस्तान पहुंचती हैं। तो चंद्रभागा जो है इनका नाम हो जाता है इंडिया में ही, पंजाब में, और फिर इसको चिनाब जो है फर्दर नाम दिया जाता है आगे। और रावी नदी जो है ये बहुत फेमस है। तो रावी नदी जो है वो रोहतांग पास से निकलती है, राइट। आप देखेंगे रोहतांग मनाली के थ्रू, कुल्लू वैली के थ्रू जो निकलता है और चंबा के थ्रू बहता है। फर्दर आप देखेंगे इसमें तो आपको दिखेगा कि ये जो है सराय सिंधु नाम की जगह है जहां पे चिनाब से ये ज्वाइन कर लेता है और फिर आगे जाके ये इंडस में मिलता है। ब्यास नदी का भी देखिए आप, तो ब्यास कुंड करके एक प्लेस है, ग्लेशियर से निकलता है रोहतांग में 4000 मीटर ऊपर, राइट। और कुल्लू वैली के थ्रू, धौलाधार रेंज के थ्रू आप देखेंगे काटी एंड लार्गी गॉर्ज करके है, दो गॉर्जेस हैं जिसको काटते हुए निकलती है, और ये सतलज को मिलती है हरिके के पास, राइट। तो हरिके बराज बहुत फेमस है। और सतलज ओरिजिनेट करता है राकस ताल में, वही कैलाश मानसरोवर वाले पास में एरिया में राकस ताल है, राइट। और इसको हम तिब्बतन में बोलते हैं लांगचेन खाम्बाब, तो लांगचेन खाम्बाब नाम याद रखिएगा। और यहां से ये निकलता है और फाइनली आप देखेंगे गॉर्ज के थ्रू रूपर में जाता है, जहां पे इंडिया में एंटर करता है। और शिपकिला पास जो बहुत फेमस है, वहां के थ्रू ये पंजाब प्लेन्स में एंटर करता है। फर्दर आप देखेंगे भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट जो है और बहुत इंपॉर्टेंट है, आप शिमला और उसके गांवों को देखिए, वो सतलज के किनारे बसे हैं, उसके ट्रिब्यूटरीज हैं वहां पे। अब आते हैं गंगा सिस्टम में। तो गंगा सिस्टम ऑफ कोर्स बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल सिस्टम है इंडिया के लिए, इंडियन सिविलाइजेशन के लिए और कल्चर्स के लिए। और गंगोत्री ग्लेशियर गौमुख के पास 3900 मीटर उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में, वहां से निकलती है भागीरथी। फर्दर ये और भी ट्रिब्यूटरीज को ज्वाइन करती है, जैसे भागीरथी अलकनंदा को ज्वाइन करती है देवप्रयाग पे। तो देवप्रयाग के बाद इनको हम क्या कहते हैं, गंगा कहते हैं, राइट। तो गंगा जो है वो बनता है जब इसमें देवप्रयाग पे हम आते हैं, और उसके बाद अलकनंदा अगर आप देखेंगे तो इसका सोर्स है सतोपंथ ग्लेशियर, बद्रीनाथ के पास पड़ता है। और अलकनंदा का सोर्स है धौली और विष्णु गंगा, ये दोनों जब मिलके जोशीमठ पे आते हैं तो विष्णु प्रयाग क्रिएट होता है, राइट। प्रयाग बेसिकली कॉन्फ्लुएंस है दोनों नदियों का, ये चीज ध्यान रखिए, राइट। और दूसरे ट्रिब्यूटरीज अलकनंदा के कैसे हैं, पिंडर रिवर है जो कर्णप्रयाग पे मिल जाता है, फिर मंदाकिनी है या काली गंगा जिसको कहते हैं, ये रुद्रप्रयाग पे मिल जाता है। तो अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे प्रयाग हैं इस पूरे बेल्ट में उत्तराखंड में, इसीलिए इसको लैंड ऑफ गॉड्स भी कहते हैं, देवभूमि कहते हैं, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस एक रखता है हमारे कल्चर्स में। अब देखिए भागीरथी और पद्मा का जब हम बात करते हैं यहाँ पे हरिद्वार से, तो यहाँ पे दो डिस्ट्रीब्यूटरी निकलती है, राइट। इसीलिए आप देखेंगे 2525 किलोमीटर है गंगा का पूरा लेंथ, और उत्तराखंड में 110 किलोमीटर है, उत्तर प्रदेश में 1450 हाईएस्ट, बिहार में 445, वेस्ट बंगाल में 520, राइट। 8.6 लाख किलोमीटर एरिया कवर करता है गंगा इंडिया में सिर्फ, राइट। अब आता है कि गवर्नमेंट ने एक प्रोग्राम रन करा है इसके प्रोटेक्शन के लिए, और इसमें गंगा को बहुत सारा क्लीनिंग के लिए फ्लैगशिप प्रोग्राम दिया गया है जिसको बोलते हैं Namami Gange programme. Sewage treatment, river front development, river surface cleaning, biodiversity, afforestation, public awareness, industrial effluent monitoring, Ganga Gram project है। तो आप इसके वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं क्या अपडेट्स चल रहा है, क्या हो रहा है। फर्दर आप देखिए गंगा के ट्रिब्यूटरीज को, तो सोन बड़ा इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में अगर आप डिवाइड करेंगे तो गंगा ऐसे आती है, तो यहाँ से जो मिलता है ये राइट बैंक और इधर से जो आया वो लेफ्ट बैंक, राइट। तो आप देखिए लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है राम गंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, महानंदा। और सोन जो है, यमुना जो है, ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, राइट। तो यमुना में फर्दर आइए, यमुना में सबसे ज्यादा पानी यमुना ही लेके आता है गंगा में, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में अगर आप देखिए यमुनोत्री ग्लेशियर जो है बंदरपूंछ रेंज, वहां से निकलता है ये, राइट। और ये प्रयाग, इलाहाबाद, राइट, प्रयागराज जिसको आप कहते हैं, वहां पे ये मिलती है। फर्दर गंगा का पानी जो है वो यमुना से तो आता है, लेकिन यमुना का पानी और ज्यादा हैवी होके वॉल्यूम बढ़ता है जब चंबल नदी बहुत सारा पानी लेके उसमें आती है। तो चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये सब उसके राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज, राइट। तो ये ध्यान रहे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और ये पेनिनसुलर प्लेट्यू से आता है सारे के सारे, राइट। वहीं पे Hindon river, Rhine river, Sengar, Varun, ये सारे उसके लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। तो इसीलिए छोटी छोटी नदियां हैं, मैप पे देखने के लिए बड़ा जरूरी है, राइट। और Agra canal system irrigation purpose के लिए बनाया गया है, तो आप देख सकते हैं। फिर आइए चंबल नदी की थोड़ी बात करें तो इसका जन्म मऊ के पास मालवा प्लेट्यू से होता है। और फर्दर आप देखेंगे ये गॉर्ज से काटता हुआ कोटा राजस्थान, जहां पे आपका जो देखेंगे गांधी सागर डैम है वो भी है। वो कोटा बहुत इंपॉर्टेंट एजुकेशनल सेंटर है। उसके अलावा आप देखेंगे कौन कौन से एरिया से, बूंदी, सवाई माधोपुर, धौलपुर से होते हुए यमुना में मिलती है। और चंबल बहुत फेमस है अपने बैड लैंड टोपोग्राफी के लिए, जिसको आप बोलते हैं रवाइंस, राइट। तो ये बीहड़ के लिए बहुत फेमस है। शिफ्टिंग कोर्स की वजह से क्या हुआ, नदी तो चली गई लेकिन मिट्टी जो वो इकट्ठा करके गई वो माउंट्स टीले वैसे रह गए, राइट। गंडक रिवर फर्दर आप देखेंगे इसके दो स्ट्रीम है, काली गंडक और त्रिशूल गंगा। नेपाल से आने वाली नदियां हैं, तो उधर नेपाल हिमालय में राइज करता है धौलागिरी माउंट पे, और वहां से फिर ये गंगा को ज्वाइन करता है as a left bank tributary, right. Bihar में आप देखेंगे सोनपुर, पटना के पास चंपारण डिस्ट्रिक्ट के थ्रू ये आता है। और घाघरा जो है इसका ओरिजिन है टिबेटन हिमालय में, जहां पे नाम है इसका मापचा चुंगो। और इसके पानी जो है वो ट्रिब्यूटरी से आती है, कहाँ कहाँ से, तो तिला, सेती, बेरी, ये सब इसके ट्रिब्यूटरीज हैं। घाघरा रिवर बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। और रिवर शारदा, जिसको आप काली भी कहते हैं, कली भी कहते हैं कई जगह पे, ये काली गंगा या कली गंगा कई बार कहते हैं, शारदा रिवर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्दर आइए कोसी। कोसी एक एंटीसीडेंट रिवर है। अब एक शब्द खाली दे दिया गया है, एक ऐसा रिवर जो स्लोप के अगेंस्ट यहां से राइज करते काटते हुए स्लोप को जाता है, इसको एंटीसीडेंट कहते हैं। कुछ नदियां होती हैं जो स्लोप को ही ओबे करती हैं, जैसा स्लोप वैसा बह जाएंगी। कुछ नदी होती है वो स्लोप के अगेंस्ट बहती है, कट करते हुए जाती है, तो उसको एंटीसीडेंट कहते हैं। कोसी भी एंटीसीडेंट रिवर है, ये माउंट एवरेस्ट के पास तिब्बत में राइज करता है। और मेन स्ट्रीम इसका क्या है, अरुण।
राइट। उसके बाद आप देखिए सन कोशी है, फिर सप्त कोशी है, तमुर कोशी है, ये सारे के सारे ज्वाइन करके रिवर अरुण जो है वो बनते हैं। और फर्दर आप देखिए रामगंगा, अब रामगंगा जो है वो एक गढ़वाल हिल से निकल के आता है गरसाई के पास, राइट, और ये नजीबाबाद के पास आप देखेंगे गंगा में जाके मिल जाता है। दामोदर नदी जिसको सौर ऑफ बंगाल भी कहते हैं, वो भी छोटा नागपुर प्लेट्यू की नदी है, और फर्दर ये फ्लो करके रिफ्ट वैली के थ्रू हुगली में जाता है। ऐसे ही इसका बराकर जो है इसका मेन ट्रिब्यूटरी है, और ये सौर ऑफ बंगाल एक जमाने में कहते थे, बट दामोदर वैली कॉर्पोरेशन आने के बाद इस पे बहुत सारे डैम बन गए, तो ये डैम्स क्रिएशन के बाद इसको थोड़ा सा आप देखेंगे इसमें राहत मिला। फर्दर शारदा या सरयू रिवर, ये जो है वो मिलाम ग्लेशियर है उत्तराखंड में, नेपाल हिमालय में, वहाँ से आता है। और पहले शुरू में इसको गोरी गंगा कहते हैं, दूसरा क्या था शारदा, काली गंगा, ये है गोरी गंगा, राइट। अब ये गोरी गंगा जो है आप फर्दर देखेंगे ज्वाइन करते करते ये बन जाती है घाघरा। तो घाघरा नदी में जो है आप देखेंगे इसका मिलन हो जाता है। और महानंदा जो है वो एक और इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है गंगा का, जो दार्जिलिंग हिल से निकल के आता है। फर्दर आप देखिए Son, largest south bank tributary, Amarkantak plateau, radial drainage pattern अभी हमने बात की, वहाँ से निकल के आता है, आरा के पास पटना में ज्वाइन करता है, राइट, गंगा में। और ब्रह्मपुत्रा सिस्टम की बात करें तो ये भी आप देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे तिब्बतन ओरिजिन, तो चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, राइट, ये कैलाश रेंज से ही मानसरोवर लेक से निकल के आती है। 1200 किलोमीटर का पूरा इसका जो है स्ट्रेच, पूरा ड्राई एरिया से निकल के आते हैं सदर्न तिब्बत से। फिर ये सैंगपो कहलाती है, और सैंगपो का मतलब होता है the purifier. Rango Tsangpo major right bank tributary है इसका तिब्बत में। और फर्दर ये आगे बढ़ते हुए काटते हुए नामचा बरुआ जो है हमारा, राइट, उसके पास फुट हिल्स में कट करते हुए ये इंडिया में एंटर करता है। सियांग और दियांग, ये जो नाम दिया गया है ये फुट हिल्स में इसका नाम होता है। तो दिहांग गॉर्ज है जिसके थ्रू ये एंटर करता है अरुणाचल में, सादिया जो टाउन है उसके पास। और इसमें देखेंगे मेन लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी क्या है, दिबांग या सिकांग कहते हैं, और लोहित, ये दो इंपॉर्टेंट रिवर है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क भी है, तो इसीलिए ध्यान दीजिएगा इस पे। और ये इसको तब जाके ब्रह्मपुत्रा कहते हैं जब ये मिल जाती है, यानी दिहांग और दिबांग दोनों मिलती है फिर बनता है ब्रह्मपुत्रा। ब्रह्मपुत्रा जो है वो आप देखेंगे फर्दर 750 किलोमीटर लॉन्ग जर्नी जाता है, 750 किलोमीटर यानी इट्स अ ह्यूज स्ट्रेच। असम में पूरा फ्लडिंग आप देखते हैं इस पे, राइट। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी जो है आप देखेंगे इसमें बूढ़ी दिहिंग है, धनसिरी है जो साउथ में है, और सुभानसिरी, कामेंग, मानस, संकोश, सबके पास नेशनल पार्क्स बने हुए हैं, बड़े इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, तो इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और ये सुभानसिरी जो है वो एंटीसीडेंट है, जैसे कोसी की बात हमने की। और ये ब्रह्मपुत्रा जो है फर्दर बांग्लादेश को एंटर करती है, कहाँ पे, धुबरी के पास, राइट, और साउथ जाती है। फर्दर इसको तीस्ता जो है सिक्किम से आता हुआ ज्वाइन करता है राइट बैंक, और फ-, इसको उसके बाद बांग्लादेश में हम क्या बोलते हैं, जमुना, यमुना नहीं बोलते, जमुना, जे से, राइट। और फाइनली ये पद्मा रिवर जो है, राइट, उसमें मर्ज कर जाती है। पद्मा जो है वो गंगा का ही पार्ट है, गंगा को ही पद्मा बोलते हैं वहाँ। और फर्दर बे ऑफ बंगाल में आप देखेंगे वहाँ पे सुंदरबन डेल्टा का क्रिएशन है। तो ये आपको पूरा पूरा एक जर्नी है ये तीनों सिस्टम का।
अब आइए पेनिनसुलर drainage पे। तो पेनिनसुलर drainage में जो है वेस्टर्न घाट्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है और सेंट्रल हाईलैंड्स का बड़ा रोल है। फिजियोग्राफी वाला चैप्टर था, सेकंड चैप्टर आपने देखा उसमें। तो यहाँ पे आप देखिए नर्मदा और तापी तो है ही, फिर चंबल, सिंध, बेतवा, केन, सोन, इन सब का राइज है पेनिनसुलर से ही, राइट, हाईलैंड से या आपका वेस्टर्न घाट से। तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा एंड कावेरी को अगर आप देखिए, ये सारे मेजर पेनिनसुलर drainage है, राइट। और नर्मदा तापी जो है वो रिफ्ट वैली के थ्रू, क्योंकि वेस्ट की तरफ जाता है तो एक्सेप्शनल है। अब इनका एवोल्यूशन कैसे हुआ? जैसे हिमालय में मेजर इंडो ब्रह्मा रिवर का बाइफर्केशन होकर एवोल्यूशन हुआ, इनका एवोल्यूशन हुआ सबसिडेंस प्रोसेस से, राइट। जो सबमर्जेंस होता है वेस्टर्न घाट का टर्शियरी पीरियड में, वहाँ पे आप देखेंगे तो उससे एक पहला चीज फिर आता है हिमालय अपहीवल हुआ तो northern flank of peninsular block जो है वो सब्जेक्ट हो गया सबसिडेंस से। इधर नॉर्थ में हिमालय उठा तो ये नीचे धसा, राइट। तो यहाँ पे आप देखेंगे फॉल्टिंग होता है दो ब्लॉक्स के बीच में, एक ऊपर एक नीचे। तो यहाँ पे आप देखेंगे नर्मदा और तापी का ओरिजिन फॉल्ट्स लाइन में हुआ और टिल्टिंग की वजह से पेनिनसुलर ब्लॉक में आप देखेंगे साउथ ईस्टर्न डायरेक्शन ओरिएंटेशन हो गया नदियों का। तो इसके लिए जो है सारी नदियाँ जो है वो ईस्टवर्ड ऐसे साउथ ईस्टर्न डायरेक्शन में फ्लो करती हैं। अब बात करते हैं रिवर सिस्टम्स की इसमें, तो कौन-कौन से रिवर है, तो कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। महानदी कहाँ राइज करता है, तो देखिए सिहावा नाम की जगह है रायपुर डिस्ट्रिक्ट छत्तीसगढ़ में, राइट, रन करता है उड़ीसा के थ्रू, बहुत फेमस, 851 किलोमीटर, 1.42 लाख स्क्वायर किलोमीटर का पूरा एरिया कवरेज है। नेविगेशन के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, उड़ीसा के कल्चर्स में बड़ा इंपॉर्टेंस रखता है। 53% drainage जो है इसका मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, वाइल 47% उड़ीसा में है। गोदावरी जिसको दक्षिण गंगा भी कहते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है, नासिक में इसका राइज होता है। और फर्दर आप देखिए महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, इन सब स्टेट्स के थ्रू ये रन करता है। 1465 किलोमीटर, काफी लंबा, राइट। और इसका कैचमेंट एरिया लगभग लगभग आप देखिए 3.13 स्क्वायर लाख स्क्वायर किलोमीटर है, राइट। फर्दर पेनगंगा और इंद्रावती नदी की बात करें, प्राणहिता, मंजरा, ये सब इसके प्रिंसिपल ट्रिब्यूटरी हैं। गोदावरी जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंस रखता है हमारे पुराणों में भी, राइट, इसका बड़ा इंपॉर्टेंस है, इसलिए इसको दक्षिण गंगा कहते हैं। और द रिवर आफ्टर राजामुंदरी जो जगह है आंध्र प्रदेश में, स्प्लिट्स इनटू सेवरल ब्रांचेस, यहाँ पे ये बर्ड फुट डेल्टा बनाता है। कौन सा डेल्टा गोदावरी बनाता है? बर्ड्स फुट डेल्टा, याद रखिए। और कृष्णा जो है इसका second largest east flowing peninsular river है, महाबलेश्वर से आता है सह्याद्री रेंज से, और 1401 किलोमीटर का है। कोयना है, तुंगभद्रा है, भीमा है, ये सब इसके इंपॉर्टेंट क्या है, ट्रिब्यूटरीज हैं, राइट। 27% महाराष्ट्र, 44% कर्नाटका, 29% आंध्र प्रदेश में। ये फैक्चुअल डेटा है, आप इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं। कावेरी नदी एज इंपॉर्टेंट, और ये ब्रह्मगिरी हिल्स है कोडागु डिस्ट्रिक्ट में कर्नाटका में, वहाँ से राइज होता है, 800 किलोमीटर लंबा लेंथ है इसका। और इंपॉर्टेंट क्या है कि इसमें पानी कई कई बार थोड़ा कम होता है, कभी कभार थोड़ा ज्यादा होता है, क्योंकि ये मानसून डिपेंडेंट भी है। तो फर्दर आप देखेंगे इसको लेके वाटर शेयरिंग को लेके बड़ा इशू होता रहता है स्टेट्स के बीच में, राइट। तो 41% कर्नाटका, 56% तमिलनाडु, राइट। लेकिन अपर कैचमेंट लोअर कैचमेंट में क्योंकि फ्लक्चुएट होता है पानी, तो इसके लिए बड़े इसके ऊपर कंट्रोवर्सीज होती रहती है, तो न्यूज में होता है। उसके ट्रिब्यूटरी क्या है? काबिनी, भवानी, अमरावती, ये नदियों को आप थोड़ा सा गौर से देखिए। नर्मदा की बात करें तो ओरिजिनेट कहाँ से करता है? वहीं से जहाँ से सोन करता है, अमरकंटक प्लेटू, रिफ्ट वैली के थ्रू फ्लो करता है सतपुड़ा रेंज के साथ। और ये मार्बल रॉक्स का जो गॉर्ज है, जहाँ पे एक बहुत अच्छा वाटरफॉल है जबलपुर में, जिसका नाम है धुआंधार वाटरफॉल, राइट। इसके थ्रू निकलते हुए ये फाइनली भरूच के पास जाके अरेबियन सी में मिलता है, जहाँ पे एक बहुत बड़ा एस्चुरी बनाता है, जो कि बड़े रिच जोन्स होते हैं। इसके ऊपर सरदार सरोवर प्रोजेक्ट है, राइट। और यहीं पे आप देखिए ये मिशन है नमामि देवी नर्मदे, इसका भी जैसे नमामि गंगे प्रोग्राम है वैसे ये भी प्रोग्राम की बात है। और तापी नदी जो है ये ओरिजिनेट करता है मल्टाई में, बैतूल डिस्ट्रिक्ट है एमपी, और वहाँ से फर्दर ये आप देखिए 724 किलोमीटर क्रॉस करते हुए गुजरात की तरफ जाता है। ऐसे ही एक एफेमेरल रिवर है लूनी रिवर, ये लार्जेस्ट रिवर सिस्टम है राजस्थान का, बाय द वे, अरावली में ओरिजिन है इसका। और ये पुष्कर के पास दो ब्रांचेस, सरस्वती और साबरमती, राइट। तो सरस्वती जो हम कहते हैं वो जो खो गई सरस्वती, राइट, या घग्गर बेसिन का पार्ट था ये ओरिजिनली इंडस वैली सिविलाइजेशन में आप देखेंगे तो उसका ही एक आप कह सकते हैं एक रेमिनेसेंस है, थोड़ा सा याद दिलाती है। तो ये लूनी रिवर है। और देखिए आप इधर फर्दर ये रन ऑफ कच्छ में जाके अरेबियन सी में जाके फाइनली ज्वाइन करती है। और अब देखिए यहाँ पे लास्ट में आपको चैप्टर में दिया गया है यूजेबिलिटी ऑफ रिवर और उसका प्रोटेक्शन के लिए बातें कि पेरिनियल रिवर ज्यादा कैरी करता है, नॉन पेरिनियल रिवर कम पानी कैरी करता है, तो कई बार इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर की बात करते हैं, फ्लड और ड्रॉट इंडिया में साथ में आता है तो रिवर बेसिन मैनेजमेंट की बात होती है। और कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं और कहा गया है क्लास टीचर्स को कि आप इस स्कीम्स के बारे में बच्चों को बताइए, अवगत कराइए, राइट राइट। तो ये जो चीजें हैं इसको थोड़ा ध्यान से आप देखिए कि एक नदी क्या इंपॉर्टेंस क्या है और क्या-क्या चीजें हैं, कौन-कौन से ओकेजन पे जो है हम इसके साथ जुड़ते हैं कल्चरली, क्या-क्या चीजें हैं, राइट। तो ये सारी बातें जो है आपको सीखनी चाहिए, देखनी चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ कि ये सारी बातें आपको समझ आई और ये वीडियो ऑफ कोर्स थोड़ा लंबा है तो इसको आराम से आप देखिए, लोगों को शेयर भी करिए। So all the best wishes, take good care.